जब वे भीड के पास आए, एक व्यक्ति येशु के सामने घुटने टेक कर उनसे बिनिती करने लगा। प्रभू मेरे पुत्र पर क्रिपा कीजिए, वो विक्षित तदा अध्यंत रोगी है, वो कभी आग में जागरता है, तो कभी जल में, मैं उसे आपके शिश्यों के पास लाया था, किन्तु वे उसे स्वस्थ ना कर सके। येशु कह उठे, अव विश्वासी और भ्रष्ट पीडी, मैं कब तक तुम्हारे साथ रहूँगा, कब तक मुझे ये सब सहना होगा, लाओ अपने पुत्र को मेरे पास। येशु ने उस प्रेट को फटकारा, और वो उस बालक में से निकल गया, और बालक उसी इक्षण स्वस्थ हो गया। जब येशु अकेले थे, तब शिश्य उनके पास आये और उनसे पूछने लगे, प्रभू, हम उस प्रेट को निश्कासित क्यों न कर सके। अपने विश्वास की कमी के कारण, येशु ने उत्तर दिया, एक सच मैं तुम पर प्रकड कर रहा हूँ, यदि तुम में राई के एक बीज के दूले भी विश्वास है, और तुम इस परवत को आग्या दो, यहां से हट जा, तो ये परवत यहां से हट जाएगा, कुछ भी ना होगा